दोस्तों बहुत से लोग कहते हैं आपका लुक्स मैटर नहीं करता पर वो गलत कहते हैं लुक्स मैटर करता है और आप ये बात मान लीजिए उतना ही जल्दी आपके लिए भी अच्छा होगा अगर आपके पास लुक्स हैं तो लोग आपको मुड मुड के देखेंगे अगर आपके पास एक अच्छी प्रसनाल्टी है तो लोग आपसे बात करना चाहेंगे बात करने में इंट्रेस्ट होगा उनका इन शौर्ट कहें तो आप एक attractive person बनेंगे तभी लोग आप में interest दिखाएंगे चलिए मान लेते हैं अगर आप एक attractive person है लेकिन अगर आप इन 6 बातों का धिया नहीं रखते हैं तो जो यह आपका attractiveness है वो गायव हो सकता है क्योंकि बहूत लोग के साथ होता है, इन फैक्त, आपके साथ भी हो चुका होगा कि पहले तो लोग आपको पहुत मान दे थे, पहले लोग आपकी तारीफ करते थे, पहले लोग आपको लाइक करते थे पिएन आजकी डेट में वह सब खतम हो चुका है, कोई भी आपको like नही देता है इन फेक्ट आपसे बात करने में भी कुछ खास कि दिखाता और यहीं होता है अटेक्टवनेस में ख़तम होने से और वीडियो में हम यहीं जानें गें कि आसी कौनसी जगने की आज की जमाने में बहुत सारे लोगों के पास स्मार्टफोन्स तो मौजूद ही हैं और ये स्मार्टफोन्स लोग रात में बहुत साधा यूज करते हैं दिन में तो करते ही करते हैं और रात भर जाक जाक के स्कॉलिंग करते रहते हैं चैट्स करते रहते हैं ज़्यादा rudely behave करेंगे सबसे जिसकी वज़े से लोग आपसे गुस्सा हो जाएंगे अगर कोई लड़का किसी लड़की से प्रभावित होता है वो इसलिए होता है क्योंकि लड़की जब बहुत ज़्यादा खुश होती है उसमें कोई घमड नहीं होता है वो serious ज्यादा नही देखे अगर आप एक लड़के हैं तो आप हर एक चीज को मजाख में या बहुत ज़्यादा फनी में अगर आप लेते हैं किसी भी चीज़ को तो हो सकता है कोई लड़की आपसे प्रभावित ना हो आपसे इंप्रेस ना हो बलकि depressed हो जाए वहीं पे अगर आप एक लड़क फ्रेंक लड़कियां पसंद होती हैं लड़के पसंद होते हैं तो किसी को बहुत साथा सीरियस रहने वाले लड़के लड़की पसंद होते हैं वो लोगों के उपर भी depend कर सकता है अब आप कमेंट सेक्शन में बताइए क्या आपको लगता है तीसरा जो पॉइंट है वो है उन लोगों के बारे में जो किसी की बात को सुनते हैं पर पुरा ध्यान से नहीं सुनते हैं जिसकी वज़य से impression आपका बहुती गंदा वाला पड़ता है माले देगर आप किसी से बात कर रहे हैं और आप उसकी बातों को सुन रहे हैं लेकिन आप पूरी तरह से उसकी बातो कुछ शेयर करना नहीं चाहेगा तो इन बातों का जरूर खासा ध्यान दीजिए किसी एक छीस में फोकस करिए या तो उसकी बातों पे या तो किसी और चीज में नहीं तो यह चीज आपके लिए बहुत जादा हामफुल हो सकती है इसके बाद जो चौथा पॉइंट है वो है बहुत जादा इस्ट्रेस लेना ये दोस्तों आपके mental health को तो बिगाड़ेगा ही साथ साथ में आपके social behavior को भी बहुत जादा बिगाड़ेगा क्योंकि अगर आप बहुत जादा इस्ट्रेस लेते हैं तो आप किसी के सामने बहुत जल्दी panic हो सकते हैं in fact बहुत सारे cases में ऐसा भी देखा गया है कि बहुत लोग इतना जादा इस्ट्रेस लेते हैं जिसकी वज़े से उन्हें panic attack आजाता है और यह बहुत साथा भारी पड़ता है देगे दोस्तों जान है तो जहान है इसी लिए अपने health पर काम करना स्टार्ट करिए जिससे आपकी health ना बिगड़े वह काम करिए जिससे बिगड़े उसकाम को हाथ भी ना लगए उसकाम के बारे में सोचिए भी मत इसलिए दोस्तों खुद को आप थोड़ा समय देजिए इस्ट्रेस लेने के हो जाए अपनी प्रॉब्लम्स का सलूशन धूड़िये और समय के साथ साथ सभी ठीजने ठीक हो जाती है बाचवा पॉइंट है laziness दोस्तों अगर आप एक बहुत ही आलसी किस्म के आदमी है ना तो आप दुनिया से बहुत जादा पीछे रह जाने वा लोगों के सामने अपने आपको एक active और healthy person नहीं शो करते हैं या दिखते नहीं है तो आपका impression बहुत ज़्यादा डाउन होता है इसलिए पहले आप अपने laziness को दूर करिए दोस्तों number six point थोड़ा छोटा point है लेकिन यह बहुत ज़्यादा important point है वो है आपकी smell आप कैसा महक है या कैसा बदबू करते आप आप देखेंए बदबू है कोई नहीं गरना चाहाएगा सब लोग महकना ही चाहेंगे यह भी टिपेंट करताँ है कि कौट सब पर्फ्यूम यूज करते हैं कौन सा इत्र यूज करते हैं क्योंकि अगर आपका कोई एक ही पर्फ्यूम है आप वही पर्फ्यूम बार बार लगाते हैं वही चीज आपकी निशानी बन जाती है तो सबको पता लग जाता है कि हाँ ये बंदा इस पर्फ्यूम को लगाता ह और डेफिनेटली यही आया होगा तो अपनी पर्फियूम को एक अच्छी क्वालिटी दीजे जिसे लोग आपको ज़्यादा पसंद करें आपसे ज़्यादा बात करना चाहें अगर आपके सेंट की खुस्पू बहुत ही अच्छी होगी तो लोग आपसे ज़्यादा की बेल आइकोन को दबाईए अभी के लिए चाहें एंद